हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपसे डिस्कस करूंगा HDFC top 100 fund direct plan growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा ये जो HDFC top 100 fund direct plan growth है, इसने पिछले छह महीने, एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितनी स्टार रेटिंग mutual fund है, इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस mutual fund में कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पांच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें HDFC top 100 fund direct growth के अंदर INVESTMENT करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। यदि आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो इसको होल्ड रखेंगे या फिर इससे अपना पैसा निकाल देंगे, यह भी जानकारी कंप्लीट में आपको मिलने वाली है। तो सबसे पहले इसकी पिछले छह महीने के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं। तो छह महीने में रिटर्न दिया है वो दिया सत्रह पॉइंट आठ दो परसेंट का रिटर्न है छह महीने में। एक साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो एक साल में इकचालीस पॉइंट जीरो सात परसेंट का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में बाईस पॉइंट जीरो तीन परसेंट का रिटर्न है। पांच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पांच साल में सोलह पॉइंट जीरो चार परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की हम लोग बात करते हैं तो एनुअल रिटर्न है चौदह पॉइंट आठ आठ परसेंट का। अब हम लोग इसके बारे में थोड़ा सा बेसिक नॉलेज को देखते हैं। जैसे कि आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है एक हजार अट्ठासी रुपया अंठावन पैसा। रेटिंग की बात करें तो ये four star rating mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप एक सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है इकतीस हजार छह सौ तिरपन करोड़ का, जो कि काफी बड़ा फंड साइज है। अब हम लोग बात करते हैं यदि आप इस mutual fund में पांच हजार रुपया पर मंथ जमा किए होते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हजार रुपया, आपको मिलता साठ हजार नौ सौ उनासी रुपया। तीन साल की बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता है एक लाख अस्सी हजार रुपया, आपको मिलता दो लाख सत्ताईस हजार नौ सौ बीस रुपया। पांच साल में बात करें तो पांच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख रुपया, आपको मिलता चार लाख सोलह हजार छह सौ संतावन रुपया। अब अगर बात करें इस mutual fund के अंदर आप एक बार में एक लाख रुपया का लमसम किए होते तो आपका एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख इकचालीस हजार सत्तर रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख इक्यासी हजार सात सौ उन्नीस रुपया होता और पांच साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख दस हजार तीन सौ संतानवे रुपया होता। होल्डिंग की बात करें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 46 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप 10 की ओर देखें तो टॉप 10 में पहला नाम आता है आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र पे है, HDFC बैंक लिमिटेड जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र पे है, रिलायंस इंडस्ट्रियल लिमिटेड एनर्जी के क्षेत्र पे है, एनटीपीसी लिमिटेड एनर्जी के क्षेत्र पे है, इंफोसिस लिमिटेड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र पे है, Larsen and Toubro limited construction के क्षेत्र पे है, भारती एयरटेल लिमिटेड कम्युनिकेशन के क्षेत्र पे है, आईटीसी लिमिटेड कंज्यूमर स्टेप्स के क्षेत्र पे है, एक्सिस बैंक लिमिटेड फाइनेंशियल क्षेत्र में है, कॉल इंडिया लिमिटेड एनर्जी के क्षेत्र में है।
इसकी होल्डिंग एनालिसिस को अगर हम लोग समझे तो इक्विटी पे है छियानवे पॉइंट आठ परसेंट और कैश पे है तीन पॉइंट तीन परसेंट। अब इस इक्विटी को यदि सेक्टर वाइज देखते हैं तो फाइनेंशियल पे है बत्तीस पॉइंट तीन, एनर्जी पे अठारह पॉइंट तीन, अदर्स पे ग्यारह, टेक्नोलॉजी पे दस पॉइंट सात, कंज्यूमर स्टेल्स पे आठ परसेंट, हेल्थ केयर पे सात पॉइंट चार परसेंट, कंस्ट्रक्शन पे सात पॉइंट दो परसेंट, ऑटोमोबाइल पे पाँच पॉइंट एक परसेंट। इसकी एडवांस रेशियो की बात करते हैं तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो इक्कीस पॉइंट आठ छः और इसका पीवी रेशियो है तीन पॉइंट चार सात। मिनिमम INVESTMENT अमाउंट की बात करते हैं, यदि आप लमसम करते हैं तो मिनिमम लमसम आप एक सौ रुपया से स्टार्ट कर सकते हैं और मिनिमम एसआईपी आप एक सौ रुपया से स्टार्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे समझने वाली चीज है, क्या हम लोग इसके अंदर INVESTMENT कर सकते हैं? अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो इसको होल्ड करें या फिर सेल करें, आपको इसी पॉइंट से आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि HDFC top 100 fund direct growth जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया है वो दिया इकतालीस पॉइंट एक परसेंट का, तीन साल में बाईस का, पांच साल में सोलह परसेंट का और एनुअल चौदह पॉइंट नौ परसेंट है। अब इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न रहता है, यानी कि हंड्रेड फंड का जो एवरेज रिटर्न रहता है, एक साल में इकतालीस पॉइंट सात रहता है, तीन साल में सत्रह पॉइंट आठ रहता है और पांच साल में पंद्रह पॉइंट चार रहता है। तो यदि आप हंड्रेड फंड के और देख रहे हैं तो ये mutual fund आपके लिए सही है लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि एक साल में जो कैटेगरी एवरेज है उससे थोड़ा सा कम रिटर्न दे रहा है, ज्यादा डिफरेंस नहीं है। लेकिन तीन साल में आपको पांच से सात परसेंट का डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिलेगा और पांच साल में भी इसका डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। यदि आप टॉप हंड्रेड फंड देख रहे हैं और लॉन्ग टर्म के लिए देख रहे हैं तो ये mutual fund आपके लिए सही है। यदि आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो यदि आप एसआईपी कर रहे हैं तो एसआईपी को कंटिन्यू रखेंगे, लमसम किया है तो लमसम को भी आप कंटिन्यू रखेंगे। अब बात कर लेते हैं इसके आसपास यदि हम लोग सिमिलर फंड्स देखें तो इसके आसपास सिमिलर फंड्स है Nippon India large cap fund direct growth, ICICI Prudential blue chip fund direct growth, Edelweiss large cap fund direct growth, Bandhan large cap fund direct growth, Canara Robeco blue chip equity fund direct growth. अब इसकी एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो इसका एक्सपेंस रेशियो है वन पॉइंट जीरो पांच। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, यदि आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. अब इसका हम लोग fund house and investment objects देखते हैं तो HDFC mutual fund total assets में इंडिया पे नंबर दो पे रैंक करता है। ये mutual fund यानी कि HDFC mutual fund दस दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को लॉन्च हुआ है। इसका आज के डेट में टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है छह लाख सत्ताईस हजार नौ सौ पचपन करोड़ का। अब इसके बारे में थोड़ा सा बेसिक नॉलेज को और देखते हैं तो HDFC top hundred fund direct growth ये एक इक्विटी mutual fund है जो कि लॉन्च किया गया है HDFC mutual fund की तरफ से। ये mutual fund स्टार्ट हुआ था दस दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को। प्रशांत जैन अभी करंट फंड मैनेजर है।
इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है छह लाख सत्ताईस हजार नौ सौ पचपन करोड़ का और लेटेस्ट एनएवी है एक हजार अट्ठासी रुपया। बात करते हैं H D F C top hundred fund direct growth. यह काफी हाई रिस्क mutual fund है। इसमें मिनिमम एस I P amount एक सौ रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम भी एक सौ रुपया का सेट किया गया है। यदि आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड यहाँ पे देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया H D F C top hundred fund direct growth के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।